हेलो गाइस, क्या करें कि एक नए और अमेजिंग वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं 10 ऐसे स्टॉक आप लोगों को बताने वाला हूं जहां पर आप लोगों को क्वेश्चन हो रहा होगा कि क्या करें इन स्टॉक का। तो इस वीडियो में मैं यही बताने वाला हूं आने वाले समय में आप लोगों को इस कंपनी में क्या करना चाहिए। ये दसों की दसों कंपनी में आप लोगों को पेशेंटली वेट करना चाहिए, सेल करना चाहिए, बाय करना चाहिए, होल्ड करना चाहिए, सारी चीज़ों को हम बताने वाले हैं। कुछ न्यूज़ होगी तो भी आप लोगों को बताऊँगा। तो ये वीडियो अंदर देखते रहना, आप लोगों को हंड्रेड एंड टेन परसेंट वीडियो अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर से हम बात कर लेते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की। सबसे पहली कंपनी है। यहाँ पर आप लोगों को ये चीज़ बता देता हूँ, आज के दिन 6.66% की तेज़ी देखने को मिली है और इस तेज़ी की वजह आप लोगों को नहीं पता है तो ऊपर आई बटन पर जाके क्लिक करके देख सकते हो। पूरे बैंकिंग सेक्टर में या सभी निफ्टी में बैंकिंग निफ्टी बैंक में तेज़ी क्यों देखने को मिली थी उसकी वजह आप लोग ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हो और वो वीडियो देखोगे तो आप लोगों को पता चल जाएगा कि यहाँ पर आप लोगों को बाइंग करनी चाहिए कि नहीं बाइंग करनी चाहिए। और मेरा पर्सनली ओपिनियन आप लोगों को बताऊं तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में आप लोगों को 400 तक के लेवल तक आप लोग इसमें आने वाले समय में रैली देखने को मिल सकती है, 400 420 के लेवल तक। और यहां पर आप लोगों को ऐसा हो भी सो, हो भी सकता है कि यहां पर आने वाले समय में और भी ज़्यादा रैली देखने को मिले, पर यहाँ पर एक बार प्रॉफिट बुकिंग ज़रूर से होगी 400 420 के आजू बाजू में, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना, आप लोगों ने जो शेयर को इस शेयर को होल्ड करके रखा हुआ है तो आप लोगों को ऑलरेडी एक दो बार मौके मिल गए होंगे कि आप लोग अच्छे लेवल्स पर सेल कर सको। पर इस कंपनी को अभी शॉर्ट टर्म के लिए मैं बोलूँगा कि होल्ड करके रखो, आप लोगों को और ज़्यादा मुनाफा लेकर जाएगी। अभी हम बात कर लेते हैं स्टेट बैंक के बारे में, अभी हम बात कर लेते हैं बिरला बिरला टायर्स के बारे में। आज के दिन इसके अंदर 10% की अपर सर्किट देखने को मिली है। इसकी वजह आप लोगों को ना पता है तो बता दूँ, आप लोगों को बिरला टायर में एक बताया गया है कि आने वाले समय में एक न्यूज़ आर्टिकल आया था कि आने वाले समय में जो टायर्स की मांग बढ़ने वाली है। मांग मांग क्यों बढ़ने वाली है? क्योंकि यहाँ पर से जो हमारी इकोनॉमी है उसको फिर से आ, मतलब फिर से चालू होने वाली है। फिर से आने वाले समय में ये कोरोना वायरस चला जाएगा तो उसके बाद ये टायर्स और व्हीकल्स की मांग फिर से बढ़ेगी और ऑटो सेक्टर से ये जुड़ी हुई है। मानो या मान ना मानो, ऑटो सेक्टर से ये कंपनी जुड़ी हुई है, क्योंकि ऑटो सेक्टर में जो टायर्स होते हैं, जो ऑटो व्हीकल्स में हम टायर यूज़ करते हैं, अलग अलग कंपनियों की यूज़ करते हैं, पर इलेक्ट्रिक व्हीकल भी आएगा ना तो भी टायर्स तो लगेगा ही। तो ये चीज़ याद रखना, टायर्स जो सेगमेंट है वो बहुत ज़्यादा अच्छा है। आप लोग इस कंपनी में ऐसी आप लोगों के जो 100% का आप लोगों का पोर्टफोलियो है उसमें से 1% का आप लोग अमाउंट इस कंपनी में डाल सकती हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। कंपनी आप लोगों को अब अभी बहुत ज़्यादा ऊपर के लेवल पर है, अभी एक दो दिन के बाद ये कंपनी में गिरावट आती है तो आप लोग इसमें बाइंग कर सकती हो, बाकी तो आपकी मर्ज़ी है। अभी हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट शेयर के बारे में जिसका नाम है SUBEX. इस कंपनी ने कंपनी बहुत ही ज़्यादा शानदार रिटर्न दिया है, आप लोगों को ना पता तो बता दूँ।
वन ईयर में इस कंपनी ने बेहतरीन रिटर्न दिया है। आप लोगों को ग्यारह सौ, बारह सौ परसेंट का रिटर्न एक ईयर में आप लोगों को देखने को मिला था। और ये IT sector की कंपनी है। IT sector में ये कंपनी का जो रिज़ल्ट आज के दिन आया है सेवनटीन्थ मई को, तो ये जो सेवनटीन्थ मई को इसका रिज़ल्ट आया है, पर ऊपर आई बटन पर इसका डिटेल वीडियो है इसका रिज़ल्ट का। पर उससे पहले हम बात कर लेते हैं क्या आप लोगों को इस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहिए। तो मेरे हिसाब से इस कंपनी में आप लोगों को इन्वेस्ट करना चाहिए ज़रूर। अभी तक मैंने नहीं किया था इस कंपनी में इन्वेस्ट, तो मैं सोच रहा हूँ कि अभी इस कंपनी में इन्वेस्ट कर दूँ, क्योंकि यहाँ पर से बहुत ज़्यादा हाई पॉसिबिलिटी है कि ये कंपनी का जो ग्रोथ फिर से चालू हो जाए, क्योंकि कंपनी का जो आ, इस बार का जो ऑपरेशन रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से आया था, तो हो सकता है कि आने वाले समय में इस कंपनी के अंदर और भी ज़्यादा तेज़ी देखने को मिले। तो मैं सोच रहा हूँ इसके अंदर अच्छा खासा डीप मिल, मिलता है तो मैं ज़रूर से इसके अंदर बाइंग ज़रूर से करूँगा। उसके बाद अभी अभी थोड़े दिन पहले ही यहाँ पर से एक रिसेंटली आने वाला जो आईपीओ है जिसका नाम है ANUPAM RASAYAN, तो ये जो कंपनी आने के बाद बहुत थोड़ा ही नीचे गई और उसके बाद ये ऊपर ही ऊपर देखने को मिल रही है। आने वाले समय में इसका जो मैं बोल रहा हूँ वन थाउजेंड रुपीज़ का टारगेट मिनिमम मान के चलना, वन थाउजेंड पंद्रह सौ का टारगेट आराम से ये कवर कर देगी आने वाले एक साल के अंदर, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना, पंद्रह सौ का टारगेट मतलब आप लोगों के जो पैसे हैं एक साल में आराम से डबल हो सकते हैं जो आप लोग इस कंपनी में इन्वेस्ट करते हो तो, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना, पेशेंसली आप लोगों को वेट करना पड़ेगा, एक साल तो मिनिमम वेट करना पड़ेगा, पर ये कंपनी की बहुत ज़्यादा अच्छी ग्रोथ आने के चांसेस है, क्योंकि अभी आ, आप लोगों को पता ही है मानसून आने वाला है, वर्ष बरसात की सीज़न आएगी, तो बारिश होगी तो आप लोगों को खेती वाली और वो सारी चीज़ों का जो ये मतलब माल सामान बनाती है ये, तो ये आने वाले समय में इसकी मांग बढ़ेगी और ओवरऑल आप लोगों को प्रॉफिट मिलेगा, ठीक है। इसलिए मैंने इसको रखा है इसके आज के वीडियो में। अभी हम बात कर लेते हैं HAPPIEST MINDS टेक्नोलॉजी। भाई आज के दिन इसमें दो परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है और यहाँ पर टॉप टू बॉटम की बात करें पाँच परसेंट की तेज़ी देखने को मिली थी और उसके बाद ये गिरता गया थोड़ा थोड़ा। पर आप लोगों को इसमें बाइंग करना है तो कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है इस लेवल पर भी। पर आप लोगों को और भी ज़्यादा थोड़ा करेक्शन देखने को मिलेगा, सात सौ रुपीज़ तक का इसमें करेक्शन, सात सौ, सात सौ बीस तक का आप लोगों को करेक्शन देखने को मिल जाता है, तो आप लोग इसमें बाइंग कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं रहेगी। और दूसरा बाइंग छः सौ पचास पर कर लेना, आप लोगों को ज़्यादा फ़ायदा रहेगा। और इसका ये भी कंपनी यार नई नई है, मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखोगे तो आप लोगों को पता चलेगा दो हज़ार बीस के अंदर ही आई है और ये कंपनी भी बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से परफॉर्म कर रही है। ये मेरे को पर्सनली बताऊँ ना, ये नई नई जो कंपनियां हैं बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से परफॉर्मेंस तो दे ही रही है, पर इसका इसका जो रिज़ल्ट है वो भी बहुत ज़्यादा बेहतरीन देखने को मिल रहा है। इस कंपनी में आप लोग देख सकते हो दो हज़ार बीस सितंबर से एक साल भी नहीं पूरा हुआ और इस कंपनी ने चार पाँच महीने में इस कंपनी ने बहुत बढ़िया, मतलब ये सौ परसेंट तक का रिटर्न दिए दिया है। तो ये चीज़ याद रखना, पाँच छः महीने में सौ परसेंट का रिटर्न बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। अभी हम बात कर लेते हैं DEEPAK NITRITE. DEEPAK NITRITE की बात करो तो यहाँ पर से पिछले कई दिनों से, मतलब पिछले पाँच छः सात दिनों से यहाँ पर से गिरावट पे गिरावट देखने को मिल रही है। पिछले वन ईयर की वन मंथ की बात करें तो आप लोगों को यहाँ पर से पता चलेगा दस परसेंट की गिरावट देखने को मिली है। पर यहाँ पर मेरे ख्याल से आप लोगों को एक तो सत्रह सौ, मतलब सत्रह सौ के लेवल पर आप लोगों को इसके अंदर बाइंग करनी चाहिए। और दूसरा लेवल आप लोगों को मैं बता देता हूँ, सोलह सौ पचास के ऊपर आप लोगों को इस कंपनी हर पचास रुपीज़ की गिरावट पर इस कंपनी को बाय करो। आप लोगों को ओवरऑल आप लोगों का जो एवरेज होगा वो गिरता जाएगा, गिरता जाएगा, गिरता जाएगा। पर आप लोगों को जब ये शेयर ऊपर चलेगा ना, वो आप लोग देखते रह जाओगे कि यार कितना पैसा बना कर देगा। आप लोग, मैं भी नहीं सोच सकता, आप भी नहीं सोच सकते इतना ज़्यादा ये कंपनी पैसा बना कर दे सकती है। पर आप लोगों को पेशेंटली वेट करना है। और इसका रिज़ल्ट है, क्वार्टरली रिज़ल्ट इस बार आया था, वो बहुत ज़्यादा बेहतरीन आया था। तो अभी इसमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली गई, ये ये चीज़ याद रखना, रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा बेहतरीन था पर उसमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल गई है, इसी की वजह से गिरावट देखने को मिली है, ठीक है। तो ये चिंता मत करना। और अभी हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट शेयर के बारे में। नेक्स्ट शेयर है भारतीय AIRTEL. भारतीय AIRTEL का जो ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर अच्छी तरीके से इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है। मेरे ख्याल से आप लोगों को इस कंपनी के अंदर बाइंग करना है तो कर सकते हो, पर करंट लेवल पर इसके अंदर बाइंग मत करना, बिल्कुल भी करंट लेवल पर बाइंग मत करना। आप लोगों को मैं बता देता हूँ कौन से लेवल पर आप लोगों को बाइंग करना है तो कर सकते हो। आप लोगों को एक तो पाँच सौ रुपीज़ के आसपास में आप लोग बाइंग कर सकते हो, पाँच सौ दस रुपये के, पाँच सौ से पाँच सौ दस रुपये के आसपास में आप लोग बाइंग करना है तो कर सकती हो, वरना तो यार ये कंपनी से बेहतर कंपनी अभी अभी मार्केट के अंदर है। पर इसके अंदर आप लोगों को क्यों इन्वेस्ट करना चाहिए पता है? क्योंकि यहाँ पर से one of the leading company है जो फाइव जी इंटरनेट का, इनके पास सारी चीज़ें रेडी है, बस अप्रूवल होना बाकी है इंडियन गवर्नमेंट से। और ये चीज़ याद रखना, ठीक है। तो इसी की वजह से मैं बोल रहा हूँ इसके ऊपर आप लोग ध्यान रख सकते हो। और यहाँ पर से फाइव जी टेक्नोलॉजी जो ये कंपनी पहले ला देती है, तो इसका आप लोग मान लो हज़ार तक ये आराम से चला जाएगा इसका प्राइस। तो अभी तो यार इसका जो पहले दो दो हज़ार बीस मार्च क्वार्टर के अंदर इसका जो रिज़ल्ट था नेगेटिव में आया था, अभी यहाँ पर से पॉजिटिव में तो आ चुका है रिजल्ट। आने वाले समय में और भी ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस कर सकती है ये कंपनी। अभी हम बात कर लेते हैं Balkrishna industry, same to same tyre segment से जुड़ी हुई ये कंपनी है, टायर्स बनाती है। और इसका जो रिज़ल्ट है, क्वार्टरली रिज़ल्ट बोलोगे तो वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आया था, बहुत ही ज़्यादा, जो हम लोग सोच नहीं सकते इतना ज़्यादा अच्छा आया था। और यहाँ पर इसका रिज़ल्ट मेरे ख्याल से आने वाले टाइम में, मतलब आने वाले आ, एक दो साल के अंदर भी आप लोगों को इम्प्रूव होते हुए देखने को मिलेगा। तो लॉन्ग टर्म में इस कंपनी के साथ आप लोग चल सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं होगी आप लोगों को। ये मेरी एक बहुत अच्छी सलाह है, आप लोगों को लेना है इस कंपनी को तो ले सकते हो। पर मैं पर्सनली इस कंपनी के मैंने, मैंने इन्वेस्ट नहीं करके रखा हुआ है, ये चीज़ याद रखना। पर मैंने एक तो अपोलो टायर्स के अंदर, जेके टायर्स के अंदर, टी वी एस रिजेक्टर के अंदर, उसके साथ साथ आ, एक दो एक दो और टायर की कंपनी है जिसके अंदर मैंने ऑलरेडी इन्वेस्ट करके रखा हुआ है, इसलिए मैंने BALKRISHNA INDUSTRIES को अभी आ, साइड में रखा हुआ है, ठीक है। तो मैं टायर सेगमेंट में तो मैंने मेरा फुल मैंने इन्वेस्ट करके रखा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है। अभी हम बात कर लेते हैं company HDFC bank. आज के दिन three point seven, three point eight percent की उछाल देखने को मिली है। जो आप लोगों को रीज़न जानना है तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके जाके देख लेना। जो बैंकिंग सेक्टर वाला वाला SBI वाला जो एक, एक वीडियो था मैंने डाला है आज की दिन की तेज़ी की वजह, वो वाला वीडियो था, तो वो आप लोग देख लेना, आप लोगों को पता चल जाएगा कि HDFC bank जैसी बैंकिंग सेक्टर में क्यों आज के दिन तेज़ी देखने को मिली है और क्या आप लोगों को इस लेवल पर HDFC bank को बाय करना चाहिए। तो ये चीज़ याद रखना। एच डी एफ सी का आप लोगों को chart pattern, maximum chart pattern दिखा देता हूँ। ये कोरोना वायरस नहीं आता ना तो आप लोगों को एच डी एफ सी का जो चार्ट पैटर्न है वो यहाँ पर कहीं पर होता, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना, आप लोगों को आने वाले समय में, आने वाले समय में ये लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से एच डी एफ सी के अंदर आप लोग बिल्कुल जा सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। पर ये चीज़ याद रखना, इस लेवल पर आप लोग एक, एक, एक दो बार खरीदी करो, आने वाले समय में आप लोगों को गिरावट देखने को मिलेगी ही। वन मंथ का चार्ट दिखा देता हूँ आप लोगों को। देखो ये, ये इस लेवल पर मैं बाय करने वाला था, उसके बाद नहीं किया और अभी सोच रहा हूँ यहाँ पर से अभी गिरावट देखने को मिले तो मैं ज़रूर से इसमें बाइंग करूँगा, क्योंकि यहाँ पर से इसकी जो प्राइस है मेरे को लग रहा है आराम से इसका जो आ, से, सबसे वाला सबसे ऊपर वाला हाई है ना, आप लोगों में दिखाता हूँ, आ, ये सोलह सौ चालीस, सोलह सौ पचास रुपये का जो प्राइस है वो तोड़कर उसका fifty two week high new बनाएगा दो से तीन सालों में, दो हज़ार तक के लेवल्स आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। तो ये चीज़ याद रखना, आप लोगों को इस कंपनी में इन्वेस्ट करना है तो कर सकती हूँ, पर मैं भी सोच रहा हूँ इस कंपनी में इन्वेस्ट करना, ठीक है। तो आप लोग ये चीज़ याद रखना। अभी हम बात कर लेते हैं स्टेट बैंक की, तो हमने बात कर ली है। उसके बाद है Tata Motors. Tata Motors आप लोगों को पता ही है, बहुत दिनों से पिछले, आप लोग वन मंथ का चार्ट दिखा देता हूँ। पिछले वन मंथ में इसने इसने बहुत बार यहाँ पर आप लोगों को वन मंथ पिछले चार, आ, चार नहीं, वन मंथ से नहीं, आ, तीन मंथ से, तीन मंथ से ये कंपनी कंसोलिडेशन जोन में है। और ये कंपनी का जो प्राइस है मैंने बहुत ज़्यादा नीचे पर ले लेकर रखा हुआ है, इससे भी इसके आजू बाजू में ही मैंने लेकर रखा हुआ है इस कंपनी को। और यहाँ पर आने वाले समय में मेरे को लग रहा है कि इसका जो, आ, जो 2025 2030 तक आप लोग इस कंपनी के अंदर वेट कर लेते हो, 2025 तक। तो आप लोगों को इस ये कंपनी ना मल्टी बैगर रिटर्न देकर जाएगी ही, ठीक है, मल्टी बैगर रिटर्न हंड्रेड परसेंट लेकर देकर देगी। और ये चीज़ याद रखना, आप लोगों को पेशेंटली वेट करना पड़ेगा। अभी आप लोग कंपनी के इस कंपनी को है ना इसी लेवल पर इसी लेवल पर भी आप लोग बाय कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं होगी, ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। पर आप लोगों को ये चीज़ याद रखनी है, पेशेंस बहुत ज़्यादा, पाँच से छः साल का पेशेंस मिनिमम रखना पड़ेगा रखना पड़ेगा। तो आप लोगों को ये कंपनी कुछ बहुत बड़ा करके दिखाएगी, ठीक है। और इलेक्ट्रिक व्हीकल के सेगमेंट में इंडिया के अंदर सबसे आगे रहने वाली ये कंपनी है, और ये चीज़ याद रखना। मेरे को पर्सनली ये कंपनी बहुत ज़्यादा पसंद है, इसी की वजह से भी मैंने इस कंपनी को इन इन्वेस्ट करके रखा हुआ है इस कंपनी में अंदर, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना। कंपनी का परफॉर्मेंस आप लोग देखोगे तो यहाँ पर से आने वाले क्वार्टर में हो सकता है कि डाउन देखने को मिले, क्योंकि यहाँ पर से लॉकडाउन, स्टेट वाइज लॉकडाउन और बहुत सारी चीज़ें हो रही है इसी की वजह से, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना। और अप्रैल मंथ का डेटा भी यहाँ पर से आ, मतलब नेगेटिव में दिखा रहा था, मतलब आ, कम दिखा रहा था पिछले महीने से, तो ये चीज़ याद रखना। हो सकता है कि यहाँ पर से सेल्स के अंदर गिरावट देखने को मिले, पर ओवरऑल आप लोग लॉन्ग टर्म में इसके ऊपर कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला। तो बस आज के लिए इतना ही। आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ। वीडियो पसंद है तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.